Assalamualaikum students, welcome to my channel. Join Pakistan Navy as PN Cadet for permanent commission in terms 2024 batch A. Candidates Pakistan Navy में PN Cadet की रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जा चुके हैं। तो आज की वीडियो में आपको गाइड करूंगा इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या, इसमें आप अप्लाई कैसे करोगे, इसकी वेबसाइट तक कैसे होगे और ऑल डिटेल इसकी प्रिपरेशन से रिलेटेड भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो कैंडिडेट्स आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो लाज़मी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलें स्टार्ट कर लेते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहले इसकी एज लिमिट है जो कि यकम जुलाई 2024 तक है कि अगर आप यूनिफॉर्म पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते, चाहे मैरिड हैं चाहे अनमेरिड, तो आपकी जो उम्र की हद रखेगी वो 17 से 23 साल तक रखेगी। जबकि अगर आप सिविलियंस में भर्ती होना चाहते हैं, यानी अगर आप सिविल कपड़ों वाली जॉब करना चाहते हैं PN Cadet, तो आपकी एज जो लिमिट रखी वो साढ़े सोलह साल से इक्कीस साल अनमेरिड रखी गई। आपकी जो हाइट होगी पाँच फुट चार इंच मिनिमम। और बात रही एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, इसमें आपकी एफएससी या ओ ए लेवल होना चाहिए जो कि 60% मार्क्स के साथ होना चाहिए। अगर आपने पार्ट वन कंप्लीट किया, सेकंड पार्ट से अप्लाई करना चाहते हैं, होप सर्टिफिकेट से अप्लाई करना चाहते हैं, तो फर्स्ट पार्ट यानी आपकी ग्यारहवीं में, आपकी अलेवंथ में आपके पैंसठ फ़ीसद नंबर होना लाजमी है। तो कैंडिडेट्स यहाँ पर आपको ये भी गाइड कर दूँ कि आप अपनी एफएससी डिग्री या ओ लेवल ए लेवल के इक्वलेंट कोई भी ऐसी डिग्री जो कि एफएससी के इक्वल है, इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, तो आप फिर भी अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें कुछ दर्ज ज़ैल सब्जेक्ट शामिल होने चाहिए, जिनमें फ़िज़िक्स, मैथ्स, केमिस्ट्री शामिल होने चाहिए, फ़िज़िक्स, मैथ या कंप्यूटर साइंस शामिल होना चाहिए, फ़िज़िक्स, मैथ या स्टेटिक्स शामिल होना चाहिए। तो चलें स्टार्ट कर लेते हैं, इसमें अप्लाई करना सीखते हैं। इसकी जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो 12 डेट से स्टार्ट होगा जो कि अभी स्टार्ट है और 26 नवंबर 2023 तक जारी रहेगा। आप इसमें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट खुद के Online Registration करोगे W W W dot join Pak Navy dot G O V dot P K से। आप चाहे पूरे पाकिस्तान से जहां से भी हैं, पूरे पाकिस्तान में इसके सिलेक्शन सेंटर्स मौजूद हैं। आपका जो भी नियरेस्ट है आप वहां पर ख़ुद का जो टेस्ट सेंटर है वो सिलेक्ट करके ख़ुद का टेस्ट दे सकते हैं। चलें अप्लाई करना सीखते हैं। सबसे पहले वेबसाइट ओपन करना सीखते हैं। तो कैंडिडेट्स आप चाहे पीसी पर यानी आप अगर लैपटॉप या कंप्यूटर पर काम करें या अगर आप मोबाइल पर काम करें, दोनों का प्रोसेस बिल्कुल सेम ही है। आपने गूगल में आना है, यहाँ जो आप सर्च में लिखोगे ज्वाइन Pak Navy, आप सर्च कीजिए, जो आपके पास फर्स्ट वेबसाइट आएगी W W W dot join Pak Navy dot G O V dot P K, आपने इस पर क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आएगी। इसे आपने स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलती है PN Cadet की, आपने इस पर आना है। अगर आप मोबाइल पर होंगे जैसे उस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से आपके पास पांच ऑप्शंस हैं, जिनमें फर्स्ट होगा व्यू ऐड, जिस पर जैसे आप क्लिक करोगे थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से एडवर्टाइजमेंट ओपन होगी जिसे आप अच्छे से खुद भी रीड कर सकते हैं। उसके बाद में आपने बैक को जाना है।
जो सेकंड ऑप्शन है व्यू क्राइटेरिया, आपने इस पर क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके पास व्यू क्राइटेरिया की जो ऑप्शन है वो ओपन होकर कुछ इस तरह से आएगी, जिसमें आपने अच्छे से डिटेल्स चेक कर लेनी है कि क्या क्या क्राइटेरिया, फिजिकल का क्या क्राइटेरिया, मेडिकल का क्या क्राइटेरिया, ऑल डिटेल इसमें बिल्कुल कम्प्लीटली तौर पर लिखी हुई है। आप खुद को इसे सजेस्ट कर सकते हैं, सॉरी ख़ुद का कंपैरिजन इसके साथ कर सकते हैं कि आप, आप में जो क्वालिटी है इसके मुताबिक हैं भी या नहीं। तो आपने थोड़ा सा बैक को आना है अभी इस तरह से, और यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है रजिस्टर नाउ कि आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो Registration फॉर्म है यहाँ पर से आप खुद का अप्लाई करोगे। अभी अप्लाई करना सीखते हैं। फर्स्ट आपने सेलेक्ट एडवर्टाइजमेंट का इंतखाब करना है जो कि PN Cadet ही होगी। अगर ज़्यादा वैकेंसीज आई होती हैं तो उनमें आपको PN Cadet का इंतखाब करना पड़ता है। अभी चूँकि एक ही वैकेंसी है इसलिए वो एक ही ऑप्शन दे रहा है। नेक्स्ट चलते हैं। ओके, सेलेक्ट हो गया। अभी नेक्स्ट ब्रांच है, यहाँ पर आप क्लिक करो, PN Cadet आएगा। थोड़ा सा वेट करें, उसके बाद इसका क्राइटेरिया ओपन होगा, आप इसे अच्छे से रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट आप सिलेक्शन सेंटर का इंतखाब कीजिएगा। यहाँ पर सिलेक्शन सेंटर आएगा PNR&S यानी Pakistan Navy Recruitment and Selection Centre, जो भी आपका नियरेस्ट है आप उसका इंतखाब कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप टेस्ट के डेट का भी इंतखाब कर सकते हैं। अगर आप नहीं करोगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके लिए जनरेट कर देगा। नेक्स्ट थर्ड ऑप्शन में आप टेस्ट के टाइम का इंतखाब कर सकते हैं। आप 8 बजे देना चाहते हैं, 9 बजे या 10 बजे, जो भी आप जो भी टाइम में पहुंच सकते हैं इजीली। और जो टाइम का आप इंतखाब करोगे ना उससे तकरीबन आधा घंटा जल्दी आप लेट जा सकते हो, मुश्किल नहीं है। तो इसलिए जो भी आप इंतखाब कर सकते हो। अभी आप नेक्स्ट में चलो। नेक्स्ट में कैंडिडेट टाइप है, यहाँ पर आप क्लिक करो। आप सिविलियन के लिए अप्लाई करना चाहते हो, सर्विस के लिए अप्लाई करना चाहते हो, यानी आप यूनिफॉर्म पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या आप एज ए सिविल कपड़ों में जॉब करना चाहते हैं, आपकी जो ख्वाहिश है आप उसके मुताबिक यहाँ पर सर्विस कैंडिडेट, जो कि मैं सर्विस के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, मैं सर्विस का इंतखाब करूँगा। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले अपलोड पिक्चर है जो कि ऑप्शनल है, इस पर आप खपे नहीं क्योंकि ये थोड़ा टफ है, आपको केबी में कन्वर्ट करनी पड़ेगी, उसके बाद में अपलोड होगी, इसलिए इसे छोड़ दें। जब आपकी स्लिप आ जाएगी, जो कि अभी आपको कुछ ही यानी इसी वीडियो में लास्ट में बताऊंगा, तो उसमें जो मैं बताऊंगा वहां पर आप खुद की पिक्चर को चस्पा कर दीजिए, मुश्किल नहीं है। और अगर आप यहां पर करोगे तो आपकी 20 के बी में होनी चाहिए पिक्चर, जो कि यहां पर आप रीसाइज पिक्चर पर क्लिक करके खुद की रीसाइज करके भी आप प्रिंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर आपकी जो स्लिप होगी उसके साथ ही वो आपकी पिक्चर चस्पा होगी। और नेक्स्ट में चलते हैं। यहाँ पर आपका नेम आएगा, जो भी आपका नेम है आप नेम लिखें। यहाँ पर कैंडिडेट CNIC आएगा, मैं यहाँ पर CNIC एंटर कर देता हूँ। इस तरह से CNIC ऐड कर दें। उसके बाद में फादर का नेम आएगा। नेक्स्ट यहाँ पर फादर CNIC आएगा।
नेक्स्ट यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है कि आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर कैलेंडर आएगा। कैलेंडर में सबसे पहले आप ईयर का इंतखाब कीजिए, यहाँ पर क्लिक करके ऊपर जाना है और यहाँ पर आप सबसे पहले ईयर का इंतखाब कीजिए, उसके बाद में आप मंथ का इंतखाब कीजिए और लास्ट में आप डेट का इंतखाब कीजिए। कुछ इस तरह से आपकी डेट जनरेट हो जाएगी। नेक्स्ट जेंडर का इंतखाब कीजिए, जो भी आपका जेंडर है, ओनली मेल के लिए जॉब्स हैं, ओनली मेल ही अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट मेल हाइट कितनी होगी, आपकी जो हाइट है आप यहाँ पर लिख दीजिए, जितनी भी आपकी हाइट बनती है। मेरी फाइव इलेवन है, मैं फाइव इलेवन सेलेक्ट कर लेता हूँ, यानी पाँच, पाँच फुट ग्यारह इंच, ठीक है। उसके बाद में आपका स्टेटस क्या, आप मैरिड हो अनमेरिड हो जो भी हो, ठीक है, आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर रिलीजन आएगा, आपका मज़हब कौन सा है, मुस्लिम है। यहाँ पर प्रोविंस कौन सा है आपका, आप किस प्रोविंस से बिलोंग करते हैं, जो कि आप खुद के डोमिसाइल में से देख के इजीली लिख सकते हैं। नेक्स्ट जी आपका डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल कौन सा है, तो आपका जहाँ का डोमिसाइल बना हुआ है आप वहाँ का इंतखाब कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका ईमेल एड्रेस कौन सा है, आप अपने ईमेल एड्रेस का इंतखाब कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पोस्टल एड्रेस आपका कौन सा है, जो कि ऐसा एड्रेस लिखिए, अल्लाह करे आपकी सिलेक्शन हो जाए तो वो कोई भी डाक है तो आपके घर पर पहुँचे, ठीक है। अच्छे से एड्रेस लिखिए और परमानेंट एड्रेस लिखिए। पोस्टल एड्रेस और परमानेंट एड्रेस उनका डिफरेंट होता है जो कि रेंट पर रहते हैं। अगर आपका एक है तो आप एक ही लिख सकते हैं। मोबाइल नंबर लिखिए, जो भी आपका मोबाइल नंबर है ज़ीरो थ्री जो भी स्टार्ट करके लिखते हैं। उसके बाद में फादर मोबाइल नंबर जो भी आपका वो आप लिख सकते हैं, लिख दीजिए। उसके बाद में आपकी क्वालिफिकेशन से रिलेटेड डिटेल्स आएंगी। सबसे पहले टेंथ से रिलेटेड यानी आपकी मैट्रिक से रिलेटेड उसकी डिग्री कौन सी थी, ओ लेवल थी, मैट्रिक साइंस थी। उसके बाद में बोर्ड कौन सा था आपका, जो भी आपका बोर्ड था, आपकी ऑब्टेन परसेंटेज कितनी थी। और उसके बाद में आपकी ट्वेल्व ईयर यानी आपकी एफएससी में आपने क्या किया, इसमें आपकी डिग्री कौन कौन सी थी, देखो सब कुछ लिखा हुआ है। जो भी आपकी डिग्री थी अपने पार्ट वन से अप्लाई किया वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपका बोर्ड कौन सा था, बोर्ड का इंतखाब कीजिए। नेक्स्ट आपकी परसेंटेज क्या थी, आप परसेंटेज का इंतखाब कीजिए। और जब आप कुछ इस तरह से ऑल डिटेल्स को पुट कर लोगे, अच्छे से देख के पुट कीजिएगा, समझ के पुट कीजिएगा। एक बार पुट करने के बाद ऑल डिटेल आप इन्हें अच्छे से रीड कीजिए। जब आप श्योर कर लें कि आपने बिल्कुल ठीक तरीका से सब फॉर्म को फिल कर लिया तो आपने अप्लाई वाली ऑप्शन पर करना है क्लिक। कुछ इस तरह से आपके पास रजिस्ट्रेशन की ऑप्शन आएगी जिसमें आपने I agree पर क्लिक करना है और यहाँ पर सबमिट के आपको ऑप्शन मिलेगी, आपने इस पर क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद आपकी जो स्लिप है वो कुछ इस तरह से जनरेट होके आएगी। जो मैंने आपको पहले कहा था ना, आपने खुद की तस्वीर को चस्पा करना है, वो इस जगह पर करना है, ठीक हो गया। अभी देखो टेस्ट की डेट एंड टाइम भी आ गया, सी एन आई सी सब कुछ आ गया। कुछ इस तरह से आप खुद का अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर अभी जो आपको अप्लाई वाले पेज में लेके आया था, जो ऑफिशियल पेज में लेके आया था, उसमें जो चार नंबर की ऑप्शन थी रजिस्ट्रेशन स्लिप, इस पर आप क्लिक करो और अभी आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप को दोबारा से जनरेट करना सिखाता हूँ। यहाँ पर आप खुद का सी एन आई सी लिखो। चूँकि इस सी एन आई सी से मैंने अप्लाई किया तो मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ। थोड़ा सा वेट करते हैं और यहाँ पर है जी कि आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है, जो कि सीलर के लिए भी आपने अप्लाई किया था, अभी PN Cadet के लिए किया हुआ है। तो आप किसकी जो स्लिप है वो डाउनलोड करना चाहते हैं? मैं PN Cadet की करना चाहता हूँ, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। कुछ इस तरह से आपके पास रजिस्ट्रेशन स्लिप आ जाएगी, जिसे आपने ऊपर वाली ऑप्शन जो है प्रिंट स्लिप, आपने इस पर क्लिक करना है। अगर आपके पास प्रिंटर अवेलेबल है तो आप प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंटर अवेलेबल नहीं तो आप यहाँ पर ऑप्शन मिलती है save as PDF file, आप इस पर क्लिक करके एज ए सेव कर सकते हैं, जो कि आप किसी भी प्रिंटर से खुद भी प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंट करवा भी सकते हैं। इसके अलावा जो एक और ऑप्शन थी उससे रिलेटेड आपको गाइड करना चाहता हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट किधर गई, एक सेकंड में चेक कर लूँ जी। तो इसमें बैक को चले जाते हैं और ऑफिशियल वेबसाइट देखते हैं। प्लीज़ वेट कीजिएगा। तो इसमें जो नंबर पाँच वाली ऑप्शन है रिज़ल्ट की, आपने इस पर क्लिक करना है और रिज़ल्ट आप तब देख सकते हो जब आप टेस्ट दे के आओ और या आप रिज़ल्ट दे आप अपना इंटरव्यू देख के आओ। तो जब आप अपना इंटरव्यू दे के आते हो या आप मेडिकल दे के आते हो, फिजिकल दे के टेस्ट पास करके आते हो, तो उसके बाद में कुछ अरसा के बाद आपको कंफर्म करना होता है कि आप नेक्स्ट जो प्रोसेस है उसमें एंटर भी हुए हो कि नहीं। आप उसके लिए खुद का स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पर खुद का रोल नंबर एंटर करो और सबमिट पर क्लिक करो, आपका जो भी स्टेटस होगा वो आपको बता देगा। वैसे भी आपको कॉल करके भी आगाही दी जाती है। तो कैंडिडेट्स, ये थी वो ऑल डिटेल्स जो मैं आप कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहता था। मज़ीद अपडेट्स के लिए अगर आप कुछ भी मज़ीद जानना चाहते हैं तो आपने इस चैनल को लास्ट में SCRIBE करना है और इसकी जो प्रिपरेशन से रिलेटेड Links हैं जो कि इंपॉर्टेंट किस्म के लिंक हैं, जिनमें से इंशाल्लाह आपका टेस्ट कंप्लीटली तौर पर आएगा और आप भी Pak Navy का हिस्सा एज PN Cadet बनोगे। तो उसके जो Links हैं वो इस वीडियो के लास्ट और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने शेयर कर दिए हुए हैं। आप इस वीडियो के जो लास्ट में आपको आइकन्स नज़र आएंगे, आपने उस पर क्लिक करना है, उन वीडियोस को अच्छे से वॉच करना है, इंशाल्लाह आपका टेस्ट 100% पास हो जाएगा। तो कैंडिडेट्स, ये थी वो ऑल डिटेल्स जो मैं आप कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहता था। मज़ीद अपडेट्स के लिए इस चैनल को लाज़मी तौर पर SCRIBE कर लीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।